तेजस्वी यादव जिस तरीके से बिहार में होने वाली आए दिन की घटनाओं को सोशल मीडिया के माध्यम से उठा रहे हैं, उसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं, सरकार को आईना दिखा रहे हैं, उसको देख करके साफ साफ लग रहा है कि तेजस्वी प्रसाद यादव अभी लोकसभा चुनाव वाले जोन से बाहर नहीं निकले हैं और लगातार सरकार को घेरते रहेंगे। हम ये बातें क्यों कह रहे हैं और तेजस्वी यादव के ट्वीट कर देने से क्यों बिहार के बड़े बड़े नेताओं की हालत खराब हो जा रही है? सोशल मीडिया के ट्वीट के बदले सार्वजनिक मंचों पर आकर के क्यों जवाब देने पर मजबूर हो जाना पड़ रहा है, हम आपको विस्तार से बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। आइए अब हम आपको बताते हैं कि क्यों तेजस्वी प्रसाद यादव जो हैं लोकसभा चुनाव वाले जोन से अभी तक बाहर नहीं निकले हैं। तेजस्वी प्रसाद यादव जो है लोकसभा चुनाव के दौरान लगातार एनडीए पर हमलावर थे सोशल मीडिया के माध्यम से। वो मंचों से तो एनडीए के बड़े बड़े नेताओं को घेरते ही थे, सोशल मीडिया के माध्यम से आए दिन सरकार पर सवाल उठाते थे, एनडीए पर सवाल उठाते थे और वही जोन, वही तेवर जो है तेजस्वी प्रसाद यादव अभी भी अपना रहे हैं। तेजस्वी प्रसाद यादव पिछले दो दिनों से लगातार बिहार में होने वाली घटनाओं की एक श्रृंखला बना रहे हैं, उन श्रृंखलाओं को Twitter पे पोस्ट कर रहे हैं और उसके बाद बिहार सरकार को घेर रहे हैं। बिहार सरकार और एनडीए जब भी बिहार के विकास की बात करती है तो एक शब्द आता है जंगलराज। उस जंगलराज का तौर तेजस्वी प्रसाद यादव ने ऐसे निकाला है कि वो जंगलराज शब्द के जगह मंगलराज शब्द का इस्तेमाल कर रहे हैं और बता रहे हैं कि बिहार में आए दिन आपराधिक घटनाएं हो रही हैं और कैसे बिहार की जो सरकारें हैं जो ये कहती हैं कि हम जो है जीरो टॉलरेंस अपनाते हैं, लॉ एंड ऑर्डर को बनाए रखते हैं, वो मंगलराज, उस मंगलराज में कैसे तेजस्वी प्रसाद यादव जो है बता रहे हैं कि बिहार में आपराधिक घटनाएं हो रही है और इस पर बिहार के मुखिया चुप है, बिहार के बड़े बड़े नेता चुप हैं, कोई इस पर आवाज नहीं उठा रहा है। तेजस्वी प्रसाद यादव एक के बाद एक लगातार ट्वीट करते हैं और ट्वीट के माध्यम से सरकार को घेरते हैं। सरकार को घेरने के कारण एनडीए पक्ष के नेताओं की हालत इतनी खराब हो जाती है कि वो सोशल मीडिया पर किए गए ट्वीट का जवाब जो है सार्वजनिक रूप से देते हैं। मतलब ये कि तेजस्वी प्रसाद यादव बस ट्वीट करते हैं, लेकिन एनडीए के बड़े नेताओं को इसका जवाब देने के लिए सोशल मीडिया पर नहीं बल्कि सार्वजनिक तौर पर आना पड़ता है। मीडिया से बातचीत करते हुए Samrat Chaudhary जो है इस बात का जिक्र करते हैं और कहते हैं कि तेजस्वी यादव जो है उनको नैतिक हक नहीं है कि वो लॉ एंड ऑर्डर के बारे में बात कर सके। जीतन राम मांझी भी कुछ ऐसा ही कहते हैं। जीतन राम मांझी 2005 से पहले की सरकार को याद करते हैं और फिर कहते हैं कि अभी तो लॉ एंड ऑर्डर बहुत है, अभी लॉ एंड ऑर्डर इतना है कि इन सब चीजों पर कार्रवाई की जा रही है। लेकिन 2005 से पहले का एक समय था जब मुख्यमंत्री आवास में नेगोशिएशन होता था।
अब समझ लीजिए कि तेजस्वी प्रसाद यादव के ट्वीट करने से एनडीए के बड़े बड़े नेताओं की बौखलाहट इतनी बढ़ गई है और तेजस्वी यादव इतना भारी पड़ने लगे हैं कि उन लोगों को इस ट्वीट का जवाब सार्वजनिक रूप से आके देना पड़ रहा है। बाकी आप समझ लीजिए कि बिहार में होने वाली आए दिन की घटनाओं पर ऐसे नेताओं की चुप्पी रहती है, लेकिन जैसे ही तेजस्वी यादव ट्वीट कर देते हैं, सोशल मीडिया पर सवाल खड़े करते हैं, मीडिया जब सवाल पूछने लगती है तो फिर एनडीए के बड़े बड़े नेताओं के इसके बारे में बोलना मजबूरी हो जाती है। बाकी तेजस्वी यादव के इस प्रयास को लेकर के आप क्या कहना चाहते हैं, तेजस्वी यादव के इन ट्वीट्स के बारे में आपकी क्या राय है, और जंगल राज के बदले मंगल राज का जो कंपैरिजन है तेजस्वी प्रसाद यादव का, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, और जीतन राम मांझी और सम्राट चौधरी के बयान से आप कितना ताल्लुक रखते हैं, अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।